Hello friends, welcome to INCCS Academy of Chinese Language. तो आज का जो हमारा टॉपिक है how to prepare HSK level 3। जैसा कि हमारा दो सेशंस में आपने देखा होगा कि HSK 1 का प्रिपरेशन कैसे करना है, HSK 2 का कैसे करना है, अब देखना है HSK 3 का प्रिपरेशन कैसे करना है। पैटर्न तो थोड़ा सा डिफरेंस है, अब वो पैटर्न को हमको समझना है, ये सारे पैटर्न्स को कैसे अटेम्प्ट करना है, कितने मार्क्स का क्वेश्चंस होगा, कहाँ पे अटेम्प्ट होगा, कहाँ पे एग्जाम्स होगा, ये सारे डिटेल्स में होंगे। तो आप देखिए हमारा चैनल और HSK 3 का पूरा कंप्लीट प्रोसेस देखिए। उसके बाद जो नेक्स्ट सेशंस आएगा उसमें सारे के सारे, अ, सैम्पल्स होंगे, प्रैक्टिस होगा, उसका listening स्किल कैसे करना है, उसका राइटिंग स्किल कैसे डेवलप करना है, ये सारा का सारा ओवरऑल रिलेटेड होगा आपका HSK test से।
Hello friends, welcome to INCCS Academy of Chinese Language. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है how to prepare HSK 3। जैसा कि आपने HSK 1, HSK 2 अगर आपने हमारा वीडियो देखा होगा तो उसमें भी, अ, पैटर्न सेम था। सो 怎么样，怎么样准备 HSK 三级，HSK 三级考试। हम चाइनीज में बेसिकली HSK को hanyu shuiping kaoshi बोलते हैं। यहाँ पे क्या है, how to prepare for HSK 3, 怎么样准备汉语水平考试三级，三级 level 3। Okay, सो अब हम लेवल 3 का पैटर्न्स देखते हैं कि बेसिकली इसका पैटर्न क्या है। जिस पैटर्न्स को अगर हम देख लेते हैं तो हो सकता है कि हमारा क्लियरिटी आ जाएगा उसके ऊपर। ऐसा क्वेश्चंस होगा, ऐसा पैटर्न्स होगा, तो हम इसके ऊपर प्रैक्टिस करके इसको क्लियर कर सकते हैं। Okay, so let's see exactly आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि HSK 1 और HSK 2 में आपने जो चीजों पर फोकस किया था वो बेसिकली यहाँ पे भी है। आप ध्यान से देखिए, 600 कॉमनली यूज्ड वर्ड्स 1 और 2, 1 और 2 में आपने HSK 1 और 2 में जो प्रैक्टिस किया था वर्ड्स वो टोटल कितना था, HSK, HSK 1, 150, 150 था, HSK 1 में 150 था, प्लस 300 था आपका HSK 2 में, तो टोटल कितना हो गया 450 वर्ड्स। आपको ध्यान देना है 450 वर्ड्स आपने ऑलरेडी पढ़ लिया था। अगर आपने HSK 2 क्लियर कर लिया है तो आपको अपने स्टडीज को एनालिसिस करना पड़ेगा कि आपने ऑलरेडी आपने कितना पढ़ा है। HSK 1 में 150 प्लस 300 तो 450 हो गया। अब उसके अलावा मतलब अब एडिशनली अगर आप देखेंगे, एडिशनल आपको 600, 600 वर्ड्स पढ़ना है, मतलब टोटल जो आपका हो गया है one zero.
600 प्लस 450, सो 1050। मतलब अब अगर आपने इतना वर्ड्स कर लिया है 1050, आपको पता होगा कि जब हम हिंदी बोलते हैं या इंग्लिश बोलते हैं तो अगर हमारा 800 2100 के वर्ड्स के बीच में के बीच में अगर हमारे पास वर्ड्स हों तो हम एक कॉमन कन्वर्सेशंस, एक कॉमन स्पीकिंग लैंग्वेजेस में बात कर सकते हैं। तो ठीक वैसा ही चाइनीज का है, जहां से बोला जाता है कि HSK 3 के बाद आपका एक बेसिक्स जो होता है, basic conversations, not exactly basics, intermediate level का भी आप बोल सकते हैं इसको, क्योंकि जो वर्ड्स है 1050 ये कॉमन कन्वर्सेशनल्स में आ जाता है। तो इतना तक आपका क्लियर हो चुका हो जाता है। अब हम देखते हैं ध्यान से 600 वर्ड्स और 600 वर्ड्स के बाद क्या करना है, बेसिकली वो ग्रामर का पैटर्न है। सो ग्रामर का रिलेटेड पैटर्न्स। इसमें अब आपको एक एडिशनल चीज दिखेगा पार्ट HSK 1 और 2 से, जिसके ऊपर आपको फोकस करना, वो है राइटिंग चाइनीज। मतलब राइटिंग चाइनीज का मतलब क्या हुआ, चाइनीज कैरेक्टर आपको लिखना है। मतलब जो चाइनीज वर्ड्स हैं, चाइनीज कैरेक्टर जो आप चाइनीज में लिखते हैं basically Chinese script, Chinese character. So Chinese character आपको कितना तक का बात करना है, 1050, not only 600। आपको एग्जाम अगर ओनली एग्जाम क्लियर करना है तो आप 600 करके क्लियर कर सकते हैं, बट बेस लेवल्स जो है आपका ऑलरेडी 450 है प्लस 600, मतलब टोटल आपका 1000। मतलब इतना आपको चाइनीज कैरेक्टर्स आपको आना चाहिए। जब आप इतना प्रैक्टिस करेंगे तो बेसिकली आपको HSK 4 में बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगा। मेरा सजेशन आप रिकॉर्ड कर लीजिए, क्योंकि ये बहुत काम का चीज होता है, अभी आपको पता नहीं चलेगा बट आप कंबाइन करके पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब, अब देखिए दूसरा वाला जो पार्ट है वो वैसा ही है लिसनिंग का, जो आपको ऑलरेडी पता है पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3, 4 में। यहाँ पे आपका 10 10 क्वेश्चंस है, मतलब 10 आपका ऑडियो प्ले रिकॉर्डेड चलेगा। तो यहाँ पे आपका टोटल आप ध्यान से देखेंगे, सो टोटल 40, और आपके लिए एक, एक एग्जैक्टली आपको एब्सोल्युटली जो 35 मिनट्स का आधे घंटे के आसपास में आपको टाइम मिलता है। ठीक वैसा ही जैसे कि यहाँ पे आपको 3 मिनट्स था, अब इसमें आपको 5 मिनट्स का टाइम मिलता है। अब रीडिंग पार्ट देखिए जो पार्ट 2 है, रीडिंग पार्ट में भी आपका रीडिंग कंप्रीहेंशन जो आप बोल सकते हैं part 1, part 2, part so part 1, part 2 and part 3। यहाँ पे पार्ट 3 तक नहीं है आपको 10 10 10, मतलब 10 10 10 30 क्वेश्चंस। चूंकि पार्ट 4 आपको हटा दिया गया है यहाँ पे, वो आपका राइटिंग में चला गया है। पार्ट 1, पार्ट 2 5 5 क्वेश्चंस है, ज्यादा क्वेश्चंस नहीं है राइटिंग का। इसका मतलब ये आप मत सोचिएगा कि आपको राइटिंग आपको बहुत ज्यादा नहीं करना है, क्योंकि रीडिंग आपका टोटल आपका जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है यहाँ पे आपको ये बेसिकली यहाँ पे आपको चाइनीज कैरेक्टर्स हैं, ओनली चाइनीज कैरेक्टर होगा, नॉट फिनिन, मतलब आपको फिनिन यहाँ पे नहीं होगा। अगर आपको चाइनीज कैरेक्टर पढ़ने नहीं आ रहा है, रिकॉग्नाइज करने नहीं आ रहा है, तो आप रीडिंग नहीं कर पाएंगे। और बेस्ट टेक्निक यही बोलता है कि अगर आपने राइटिंग प्रैक्टिस कर लिया है तो आपको रिकॉग्नाइजिंग और रीडिंग करने में बहुत ईजी होगा। आप चाहे <coughs> सॉरी, आप चाइनीज का हमारा एक सेशन देख लीजिएगा वीडियो में, आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको how to recognise the Chinese characters, ठीक है, जिससे आपको एग्जाम्स में क्लियरिटी हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप देखिए यहाँ पे आपको ten, ten questions fifteen marks, तो आप thirty five, thirty five, thirty plus five, thirty five plus fifteen, total eighty five, और उसके बाद आपको फाइव मिनट्स, मतलब नाइन्टी मिनट्स का होगा, मतलब one and half hour, ninety minutes मतलब वन एंड हाफ आवर्स जो है ई ग पांगा शौशर, चाइनीज में बोलते हैं ई ग पांगा शौशर, ठीक है। सो आपको ये आपका पैटर्न्स है। अब इस पैटर्न्स के बाद जो आपका क्वेश्चंस जो होता है हम उसको देखते हैं। बेसिकली जो क्वेश्चंस का पैटर्न है, अब ध्यान से हम उसको क्वेश्चंस के पैटर्न को प्रैक्टिस कर लेते हैं, आ, देख लेते हैं बेसिकली कि वह क्वेश्चंस कैसा होता है। जैसे कि आपने एच एस के वन टू में भी किया था, सिमिलरली है, ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं होगा यहाँ पे एक्सेप्ट राइटिंग। सो अब देखते हैं listening pattern. ऑफ कोर्स जबकि आपको अब थाउजेंड वर्ड्स में आपने आप एंट्री मार दिया थाउजेंड वर्ड्स के आसपास में, तो, तो फोर्टी जो क्वेश्चंस है, फोर्टी जो क्वेश्चंस हैं, इसका जो लेंथ होगा ऑडियो का वो H S K one, H S K two से ज्यादा होगा, दोनों से लेवल से ज्यादा होगा। मतलब आपको जो रिकॉर्डिंग्स का जो listening इन्हांसमेंट, listening कंप्रिहेंशन जो होगा, जो listening एक्सचेंज करना है उसको ज्यादा बढ़ाना पड़ेगा, मतलब आपको उसके हिसाब से आपको प्रिपरेशन करना पड़ेगा, स्पेशली ऑडियो, ठीक है। सो ये जैसा कि ये भी दो time twice, twice audio play होता है, ट्वाइस चलेगा। क्वेश्चंस का फॉर्मेट आपको क्या है, बेसिकली जो आपने पहले भी देखा है कि डायलॉग एंड पिक्चर्स, यहाँ पे भी आपको पिक्चर दिया जाएगा पार्ट वन में, मतलब जो पार्ट एच एस के, अ, टू में था जो सेकंड पार्ट, वही पार्ट यहाँ पे भी है, बट यहाँ पे आपको बेसिकली ऑडियो बहुत लंबा होगा। मतलब अगर आप ऑडियो का लेंथ अगर आप देख सकते हैं तो एक से डेढ़ मिनट का होगा एक एक ऑडियो, मतलब आपको सुनना है कंटिन्यूअसली, सुनने के बाद उस पिक्चर को सेलेक्ट करना है। तो जो बेस्ट टेक्निक्स होता है मैं आपको बता देता हूँ एग्जाम्स के लिए। एग्जाम के लिए क्या होता है, जैसे आपको कोई वर्ड्स है, अगर आपने वन जीरो फाइव जीरो, आपने सिक्स हंड्रेड वर्ड्स पढ़ा है स्पेशली एच एस के थे के लिए, जैसा कि प्रेस्क्राइब्ड है hsk 3 के लिए, तो आपको क्या करना है, सिक्स हंड्रेड वर्ड्स आपके माइंड में हमेशा रखना है, उसके ऊपर सेंटेंसेस जो है उस, उसके ऊपर आप सिंपल सेंटेंसेस, अ, सेंटेंसेस आपको प्रैक्टिस करना है। सेंटेंसेस प्रैक्टिस करने से क्या होगा कि उस वर्ड्स का, अ, अ, उस वर्ड्स का एप्लीकेशंस, मतलब उस सेंटेंसेस में कैसे यूज होता है आपको पता चल जाएगा। तो जब डायलॉग्स जब ऑडियो फॉर्म में चलेगा और आपको पिक्चर से मैच करना है तो उसका कॉन्टेक्स्ट, जो ऑडियो का जो कॉन्टेक्स्ट है, अगर आप देखेंगे ऑडियो का कॉन्टेक्स्ट समझना पड़ेगा, और उसमें से, आ, उसमें आपको कहीं पे भी अगर उस वर्ड का साउंड आ गया, साउंड मैच, तो आप मान के चलते हैं कि परसेंट से सेवेंटी फाइव परसेंट से आप मान के चलते हैं हंड्रेड परसेंट प्रोबेबिलिटी होता है कि वो आपका आंसर करेक्ट हो। क्योंकि उनको बेसिकली एग्जाम का पर्पस है, उनको चेक करना है कि वो वर्ड्स आपने उस, उस पूरे कॉन्टेक्स्ट में आपने समझा कि नहीं। अगर आपने नहीं भी समझा, वो वर्ड्स आपको बोला जा रहा है तो आपको पता है कि अच्छा यही वर्ड्स था उस, उस ऑडियो में बोला गया। तो प्रोबेबिलिटी ये होता है कि 75% आपका क्वेश्चंस का चांसेस है कि 75 से 100% मैंने बोला है, क्योंकि वो 70 से 100 है। अगर आपने कॉन्टेक्स्ट नहीं समझा तो आंसर्स गलत भी हो सकता है, अगर आपने नहीं भी, बट जनरली क्या होता है वो उनको वो listening कंप्रिहेंशन चेक करते हैं, listening, listening का जो ऑडियो फॉर्मेट होता है उसको चेक करते हैं कि अगर स्टूडेंट ये ऑडियो सुना उसमें से वो वर्ड्स उसको मैच कर रहा है कि नहीं, वो सुन पा रहा है कि नहीं, उस, उसको वो चीजें पता है कि नहीं है। बट कॉन्टेक्चुअली आपको अंडरस्टैंड करना है, क्योंकि एक, एक इसका एक बुकलेट भी आता है, उसको ऑडियोज भी आता है, ठीक है। सो नेक्स्ट आपका जो अगर आप ध्यान सकते हैं शॉर्ट पैसेज। अब अभी तक तो आपने शॉर्ट पैसेज नहीं पढ़ा था, आपने सिंपल सेंटेंसेस पढ़ा था। अब ये शॉर्ट पैसेज होगा। शॉर्ट पैसेज आप मान फिफ्टी टू मान के चलते हैं फिफ्टी टू वन हंड्रेड वर्ड्स का आप एक शॉर्ट पैसेज आप देख सकते हैं। और वो भी शॉर्ट पैसेज कैसा होगा, HSK 3 का जो बुकलेट है जो आपका उसके बेस पे होगा, उसी से आपको लिया होगा शॉर्ट पैसेज। नेक्स्ट जो है आपका ध्यान से देखिए आपका डायलॉग्स फॉर्मेट में। सो डायलॉग्स में क्या है, डायलॉग्स, डायलॉग्स फॉर्मेट अगर आप देखते हैं, आपका जो HSK 2 में था थर्ड पार्ट, थर्ड नहीं फोर्थ पार्ट, वो सिमिलर है। सेंटेंसेस हो गए, एक, एक पर्सन दूसरे पर्सन से बात कर रहा होगा और एक डायलॉग्स में हो गए, और ये आप मान के चलिए शॉर्ट पैसेज नहीं, लेकिन आपको उससे थोड़ा छोटा होगा, लेकिन उसमें जो थर्ड पर्सन होगा वो क्वेश्चंस करेगा। तो आपको जो स्टेटमेंट आएगा वन डायलॉग्स और टू डायलॉग्स दोनों का जो लॉजिक है वो आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, और थर्ड पर्सन क्वेश्चंस पूछेंगे, are you going to market today evening, तो पूछेगा are you going to market today evening, तो दूसरा बंदा बोला no I am not going to today evening, I am going today afternoon. तो पूछा जाएगा कि कितने बजे, मतलब दूसरा जो बंदा थर्ड पर्सन जो क्वेश्चन पूछेगा वो होगा कि आपको कितने बजे मार्केट जाना है, तो वो इवनिंग नहीं था, वो आपकी आफ्टरनून था। तो लॉजिकली आपका डायलॉग को समझ के आपका आंसर देना पड़ता है। जब सैंपल्स आप देखेंगे तो आपको सारा क्लियर हो जाएगा। थर्ड है डायलॉग सेंटेंसेस स्टेटमेंट ऑप्शनल, ये फिर वही है डायलॉग सेंटेंसेस में होगा, पैटर्न्स आपको देखना है, उसमें से फिर ऑप्शन चूज करना है कि ये वाला है या नहीं है, ठीक है ना। तो ये बेसिकली आपका listening कंप्रीहेंशन हो गया।